नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। आज हम बात करेंगे आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल के बारे में, लेकिन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में। 14 जनवरी 2021 गुरुवार का दिन है और पौष मास शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि या नक्षत्र है श्रवण। अभिजीत मुहूर्त दोपहर ग्यारह बज के सैंतीस मिनट से लेकर बारह बज के उनतालीस मिनट तक रहेगा। आज का सूर्योदय सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट पे और चंद्रमा मकर राशि में गोचर कर रहे हैं। आज का जो अशुभ समय होगा वह शाम सात बजकर तैंतीस मिनट से लेकर शाम आठ बजकर उनचास मिनट तक रहेगा। इस अशुभ समय में कोई भी शुभ और नए कार्य की शुरुआत ना करें, नहीं तो विघ्न बाधाएं आ सकती है। अब बात करते हैं आज के विशेष गुड लक की। दोस्तों, आज मकर संक्रांति है। मकर संक्रांति के दिन अगर मिथुन राशि के जातकों कुछ उपाय जरूर करना चाहिए अपने सुख समृद्धि के लिए, धन प्राप्ति के लिए, क्योंकि साल में एक बार मकर संक्रांति आती है और काफी ज्यादा शुभ संयोग लेकर आई है इस बार। चूंकि इस दिन पांच ग्रहों का शुभ संयोग बन रहा है, तो इस पंचग्रही योग में आप दान दक्षिणा जरूर करें। गुड़ और तिल का दान करने से आपके घर में सदैव धन धान की वृद्धि होगी। गुड़ तिल का दान करें और लोगों को आप खिचड़ी का दान करें। आज खिचड़ी का दान करने से बहुत लाभ होता है और आज गंगा स्नान करने का बहुत महत्व होता है। अगर आपके यानी गंगा स्नान जाने का यानी नहीं मौका मिला तो घर पे आप गंगा जल जरूर अपने यानी कि नहाने के पानी में डालें और थोड़ा सा तिल डाल के नहाएं तो गंगा स्नान के बराबर फल मिलता है। अब बात करते हैं आज के मिथुन राशि के दैनिक राशिफल की, और यह प्रेडिक्शन चंद्र राशि पर आधारित है। मिथुन राशि वाले जातकों, आज पांच शुभ समाचार मिलेंगे, क्योंकि आज आपके लिए बहुत लकी साबित होने वाला आज के दिन। आज आपको आपके कैरियर में, आपके व्यवसाय में और आपके घरेलू जीवन में तमाम तरह के शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी, क्योंकि आज के दिन आपके लिए काफी उत्तम रहने वाला है। मिथुन राशि के जातकों, आज के दिन बहुत अच्छा है। चंद्रमा यहाँ पर अगर बात करें हम तो देखिए चंद्रदेव चूंकि यहाँ पर पांच ग्रहों के साथ यानी चार ग्रहों के साथ बैठे हैं तो वो खुद बैठेंगे तो पांच ग्रह हो जाएंगे। अब यहाँ पर मकर राशि में चंद्रमा के बैठने से आपको इस समय आकस्मिक रूप से धन का लाभ भी दे सकते हैं। आपके कैरियर में बड़ी उपलब्धि हासिल हो सकती है, क्योंकि कैरियर में जो तमाम रुकावटें चली आ रही थी वो आज के दिन समाप्त होती हुई नजर आएगी। तो यहाँ पर मिथुन राशि के जातकों, आज आपके लिए बहुत अच्छा यानी कैरियर के मामले में बहुत अच्छा रहेगा। कैरियर में आपको प्रमोशन, रुका हुआ प्रमोशन मिलता हुआ नजर आएगा। कैरियर में यानी नौकरी जॉब में आपके सैलरी में वृद्धि के योग दिख रहे हैं और आज आपको शुभ समाचार मिल सकते हैं सैलरी को लेकर, पहला शुभ समाचार। और जो जातक मिथुन राशि के जातक अभी तक नौकरी की तलाश कर रहे थे, नौकरी नहीं मिल पा रही थी, किसी वजह से रुकावटें आ रही थी, अब उनको जल्द शुभ समाचार नौकरी के रूप में मिलेगी। और अगर आप कहीं दूसरी कंपनी में ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज आपके लिए बहुत ही विशेष रहेगा। विदेश में रह रहे हैं मिथुन राशि के जातक, अगर नौकरी की तलाश कर रहे हैं या नई नौकरी ज्वाइन करना चाहते हैं तो आज के दिन काफी ज्यादा विशेष शुभ संयोग रहेगा। क्योंकि दोस्तों आज यानी कि मकर राशि में यानी मिथुन राशि के जातकों, आपसे मकर राशि में चूंकि आपके अष्टम भाव है तो यहां से पांच ग्रहों का एक साथ बैठना आकस्मिक रूप से धन का लाभ देगा।
जो बिजनेस व्यापार करते हैं, कारोबारी हैं, व्यवसायी हैं, उनके लिए किसी चमत्कार से कम नहीं रहेगा, क्योंकि आपके बिजनेस व्यापार में अच्छी खासी सफलताएं मिलती नजर आएगी। चाहे आप यानी कि किसी कपड़े का व्यापार करते हैं या किसी भी क्षेत्र में, या कोई आपके पास कंपनी फैक्ट्री है, अच्छा खासा लाभ कमाएंगे और पुरानी डील फाइनल होती नजर आएंगी जो काफी दिनों से रुक गई थी किसी वजह से, यानी कि डील फाइनल नहीं हो पा रही थी, रुकावटें आ रही थी, वो रुकावटें अब दूर होंगी और आपको तीसरे शुभ समाचार यानी डील के रूप में मिलेगी। तो यह डील आपको बहुत ज्यादा एनर्जी देगी, भविष्य में बहुत ज्यादा फायदा देने वाली है। और जमीन जायदाद संबंधी चीजें जो तमाम कार्य हैं आज संपन्न होने के योग बन रहे हैं। कैरियर की स्थिति अच्छी रहेगी। आर्थिक रूप से भी आज आप मजबूत रहने वाले हैं मिथुन राशि के जातक। तो मिथुन राशि के जातकों, आज आपके कैरियर में सुधार हो रहा है, आज आपके बिजनेस व्यापार में सुधार देखने को मिल रहा है। वैसे तो आज आप यानी थोड़ा बनते हुए कार्यों में यानी कोई हो सकता है, चाहे आपका प्रतिद्वंदी हो या विरोधी हो, आपके कुछ कामों में विघ्न आ सकता है, यानी कि पैदा कर सकते हैं, रुकावटें पैदा कर सकते हैं। चूंकि अष्टम भाव पे कई ग्रहों का एक साथ बैठना, चूंकि चंद्रमा के साथ शनि भी बैठे हैं, तो शनि का बैठना यहाँ पर थोड़ी सी मिथुन राशि वाले जातकों आपके कार्यों में विघ्न या बाधाएं आ सकती है। हालांकि दिन की शुरुआत अगर आप तमाम कार्यों को निपटा कर प्रयास करेंगे तो दिन काफी ज्यादा अच्छा रहेगा। कोई भी कार्य हो शुरुआत में यानी दिन की शुरुआत में ही निपटा लें उसे। वैसे मिथुन राशि के जातकों आज परिवर्तन के योग बनते दिखाई देंगे और आज किसी के साथ बिल्कुल भी उलझे ना, विवाद ना करें। ध्यान जरूर दें, जो कारोबारी हैं, बिजनेसमैन हैं, व्यापारी हैं, पार्टनरशिप में अगर कोई काम करना चाह रहे हैं तो विचार कीजिएगा जरूर। हालांकि धन आएगा, आज के दिन दोस्तों के साथ सहायता मिलेगी, दोस्तों का हेल्प मिलेगा, मदद मिलेगी। मनचाही जगह पर ट्रांसफर के भी आपके योग बन सकते हैं। तो कुल मिला के चीजें अच्छी हैं, आपके पक्ष में आती हुई नजर आ रही हैं। बस आपको यानी कि बेहतर तरीके से पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ने की जरूरत होगी। मिथुन राशि के जातकों, आज आपके घर परिवार का सपोर्ट मिल रहा है। घर परिवार में तमाम खुशियां हैं, उत्साह है, उमंग है। नए जोश के साथ आज आप तमाम कार्यों को पूरा करते नजर आ रहे हैं। वैसे मिथुन राशि के जातकों, आपके सेहत की बात करें तो सेहत में सुधार देखने को मिलेगा। काफी समय से जो परेशानी आपके घर में किसी सदस्य के यानी सेहत में चल रही थी, चाहे आपके पिताजी के सेहत में चल रही थी या आपके जीवन साथी के सेहत में कुछ यानी थोड़ी बहुत सुधार नहीं था, नरमी थी, वो सुधार देखने को मिलेगा। पुरानी बीमारियों से निजात मिलेगी। यहाँ पर आपको उचित चिकित्सक सलाह जरूर लेते रहना है। और अगर हम बात करें यहाँ पर आपके स्टूडेंट की, जो पढ़ाई लिखाई करते हैं छात्रों की, तो विद्यार्थियों के लिए बहुत अच्छा यानी लाभकारी दिन रहने वाला है। आज बड़ी उपलब्धि हासिल कर सकते हैं, बड़ी कामयाबी आपको मिल सकती है, कोई शुभ समाचार मिल सकता है। यानी कि अगर आपने कोई एग्जाम दे रखे थे या आपने कोई कंपटीशन का काम किया था या कंपटीशन की तैयारी कर रहे थे या कंपटीशन की परीक्षा देकर आए थे और उस रिजल्ट का इंतजार कर रहे थे, तो शुभ समाचारों की प्राप्ति होगी।
और यानी इंटरव्यू वगैरह में भी आपको लाभ मिलेगा। बस आपको अपनी पढ़ाई पे फोकस बनाए रखना है। देखिए, पढ़ाई के मामले में किसी भी प्रकार की यानी कि लापरवाही नहीं करना है, क्योंकि आप ऑनलाइन भी पढ़ाई कर रहे हैं, सोशल मीडिया के माध्यम से भी जुड़े हुए हैं, तो इन चीज़ों से आपको फायदा तो हो रहा है, लेकिन फिर भी दोस्तों के साथ घूमने फिरने से बचना होगा। तो मिथुन राशि के जातकों, आज आपको पढ़ाई लिखाई पे ध्यान देना होगा। विदेश जाने का मौका मिलेगा। विदेश में जो रह रहे हैं जातक, पढ़ाई कर रहे हैं, उनके लिए भी लाभ जरूर मिलेगा। बात करें अगर जीवन साथी का, तो जीवन साथी का भरपूर सहयोग प्राप्त हो रहा है। जीवन साथी के सपोर्ट से आज आपके बन यानी कुछ ऐसे काम है जो काफी समय से नहीं बन पा रहे थे, वो बनते हुए नजर आएंगे और धन का लाभ भी होगा। जीवन साथी का पूरा पूरा सपोर्ट मिल रहा है और कुछ लोगों का आना जाना हो सकता है, मेहमान का आना जाना सकता है। मेहमान के आने से तमाम खुशियां रहेंगी और नए रिश्ते तय हो सकते हैं। सिंगल जातकों के नए रिश्ते आने से तमाम खुशियां रहेंगी और जो सिंगल जातक है उनके रिश्ते शादियां तय हो सकती है। तो काफी दिन अच्छा रहने वाला है और यहाँ पर कुछ यानी लोगों से मुलाकात हो सकती है, कुछ प्रतिष्ठित व्यक्तियों का आना जाना हो सकता है, पुराने कार्यों को निपटाएंगे और रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से भी अच्छा खासा लाभ आज कमा सकते हैं। यानी कि आज आपको चौथी सबसे बड़ी खुशखबरी यानी कि कंपटीशन वगैरह में एग्जाम में स्टूडेंट के लिए है और पांचवी सबसे शुभ समाचार आपको अपने जीवन साथी से संतान को लेकर मिलेगी। यानी अभी तक संतान से वंचित थे तो आपके घर में नन्हे से मेहमान का आगमन हो सकता है। तो ये आपके लिए पांचवें सबसे बड़े शुभ समाचार होंगे। लव पार्टनर के साथ बहुत अच्छी स्थिति है। लव पार्टनर के साथ अच्छे खुश नुमा माहौल देखने को मिलेंगे, तालमेल बेहतर रहेगा, कुछ सरप्राइज देते नजर आएंगे, घूमने फिरने का मौका मिल सकता है, अपने दिल की बातें कहने का मौका मिलेगा अपने यानी कि लव पार्टनर से, और अपने लव पार्टनर से वो तमाम बातें शेयर करेंगे जो काफी दिनों से नहीं कर पा रहे थे। तो मिथुन राशि के जातकों, आज आपको पांच शुभ समाचारों के साथ बेहतर दिन कहा जा सकता है, काफी उत्तम रहने वाला है। आज आपका शुभ रंग रहेगा मेहरून कलर, भाग्य साथ निभा रहा आपका करीबन 89%। तो दोस्तों जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर करिए, नए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। जय शनिदेव।